अरे बेटा पैसा कहा है रे क्म शुब मैं थाल-जा भी रे, मुझा एाल-लाकी दिरस्ताइब प्रशेघ को क्या हुआ सो क्या है उसकी मौत जीत के बीच में उसकी मौत का कारण छुपा हुआ है सर लास्ट नेट हेट कांस्टेबल बाबू और मैं इहाँ पर आये थे सर चोटा सा क्लू भी नहीं मिला सर, जो मर गया वो बहुत ब्रिल्येंट है सर तरु वो मारने वाला सुरी सर, वो थी इंक्वारी मने की नहीं सर गोट, बहुत अच्छा काम किया है तुमने, इंक्वारी करोगे तो पता चलेगा सब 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 चलिये सर सर, हम यहाँ पर कीवाई है? हमे, अगर इस मडर की गुथी को सुल्जाना है न, तो हमें दिमाग लगाना पड़ेगा इसका मडर कैसे हुआ यह पता लगाना ही अपने लिए बड़ा टास्क है वाट अन इंटिलेक्च्छल सर, वाट अ बिग क्राइम स्टोरी सर आखर यह क्राइम कैसे हुआ, एक पलिस के नाते हमें सोचना होगा सर इस केस में अगर कुलू मिला तो वह दूसरी तरफ से ही मिलेगा सर, इतनी उम्र होने के बाद भी फिल्मों के चक्कर में मैंने शादी नहीं की, प्रोडुसर बनना ही मेरी जिन्दगी का मकसद है लेकिन समय साथ नहीं दे रहा यह सब हमें क्यों बता रहे है क्योंकि गुरू जी को कुछ नहीं पता है कौन है यह हाफ टिकर? इसका नाम गोलू बाबू है इसका यह नाम कैसे पढ़ा अगर बताऊंगा, तो यह हाफ से फूल दिखेगा गुरू जी अरे यह मेरे आसू है कीम्ती चीदों को छोड़ देना प्रोडूसर के अच्छा नहीं होता है गुरू जी आओ, यह चोटा पौच कमाल का है मेरा टाइम वेस्ट मत कीज़ू एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करूंगा बोलो ठीक है, नारेशन देने में टाइम लगेगा इसलिए पहले एक बर विजबल देख लिए गुरू जी, गुरू जी उधर रख यार गुरू जी बोक्स ओफिस को हिला कर रख दे आसी स्टोरी सुनाने वाला हूं इस टाइम में शेक करने वाली स्टोरी नहीं शेक करने वाली लड़की है तो बता पता है, में इन स्टोरी की बात कर रहा हूं, लड़की की नहीं इस स्क्रिप्ट में पेन भी नहीं रखूंगा फिर सेट पे उंगली भी नहीं रखूंगा और डेरेक्शन में तुम ही ओरे गोलू बाबू फिर मेरी स्टोरी सुनने के लिए अप टाइम कब देंगे स्टोरी सुनने के लिए टाइम डेरे टेन फ्राइडे मॉर्निंग नाइन अब अरे गुलू बाबू और इस टाइम में कोई डवट नहीं है क्या रे ये सब तुझे सिली दिख रहा है यहां क्राइम हुआ है हमारा दिमाग कराब और सिरियसनिस कमिंग सून सर क्यों रे तिरी बेकार बाते हम क्यों सुने इसमें जो सोल है न वह आपको चाहिए कंटेंट क्या है बहुत चारा कंटेंट है फिर बोलता जा पर बोलो रोट से उपन करते हैं क्या है कर दो कि अंडित थाओ फहा थिस नहां पर बड़र कर दो बाद़ कर दो जार दो जड़ा युल एपक्षान एक झालता है है बोल भाई वो हमारा आदमी नहीं है भाई है इसको पकार ही है लगश présent है है कि अ Rownd है अ हुआ विय्ट और उजू ऑटी में पस worked मैं आपा कि वियुड यह अर इसे बडिए अओफ प्रिया हुट प्रिय विए झाल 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 वो तो टाइम पे ही होगा ना आइ थेंक तुम्हारा एटिटुट और तुम्हारा काम ये दोनों बिल्कुल मैच नहीं करते इस काम को चोज क्यों किया तुमने ये काम मुझे अच्छा लगा इतना क्यों पूछ रही हो क्यों मुझे नहीं बता ना बहुत सारे काम है कितने दिन तक करोगे पूरा नहीं होगा तब तक करूँगा अकेले कर सकते हो मैं जो भी करता हूँ सोचके करता हूँ और अकेले ही करता हूँ मुझे जो पसंद है वो कर सकते हो क्यों क्या हुआ अरे अगर मुझे कुछ सही लग गया तो मैं उसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ और तुम्हें सही लगे इसले क्या करना होगा मैं हमेशा से ही सच्चाई पेविश्वास करता हूँ ये मेरी आदत है कुछ यात करने के लिए कि मैने तुम्हरे इस याद को पी लिया है तो तुम्हें यह नहीं चाहिए जो मुझे नहीं चाहिए मैं उसे नहीं लेता हूँ क्टैण मून यह यह क्या कर रहा है ए क्या कर रहा है मेरा कोई नाम नहीं है क्या मैंने कितनी बार तुम्हारा नाम पूछना चाहा एक बार मुड के देखते हो कभी तुमने अपना नाम मुझे नहीं बताया क्या काम है वो आप और आपके साथ वो लड़की है न अपार्टमेंट के फंक्शन में जो मिटिंग हो दिया है इसी के बारे में पूछने के लिए सोसाइटी के लोग मुझे तंग कर रहे हैं मैं क्या करूँ आप अपना काम कीजिए उसी काम के लिए तो मैं यहाँ पर आया हूँ मुझे और भी काम है ए क्या है बहुत ज़्यादा बोल रहे हो मैं कहां बोल रहा हूँ यह सब सिर्फ to pun Telvene બounce अब की वज़ेसे हो रहा है आपकी पतनी सभी मर्दों को गौर से देखती रहती है यहां तक की चौकिदार इसी का प्रेशानकर रहती है सारी ओरते मुझे परेशान कर रही है क्या बगवास कर रहे हो अगर फिर से कोई फालतु बात की ना तो इधर ही तुमको मार डालूंगा मैं मुझ बंद कर और निकल यहां से मैं इस अपार्टमेंट का प्रेसिडेंट हूं अब एक कैसा प्रेसिडेंट बोल तो एसे राजे से इंडिया का प्रेसिडेंट हो तो कोडिक फठीचर इडियर्ट यह कौन है यह कौन है यह कौन हो तुम क्या चाहिए मैं आए कमें बिना पूछे अंदर तो आ गए हो आप क्यों पूछ रहे हो आओ अब क्या हुआ भाई बैठने के लिए पर्मीशन तो लेनी पड़ेगी ना गोलु बाबु बैठो नो मेंशन क्या असा नहीं लग रहा है कि इसको बहुत जादा इगो है आगुरुजी अरे भाई साइलेंट ही रहोगे या कुछ टॉक भी करोगे स्टोरी शुरू करोगे या इगो ही कंटिन्यू करोगे इपको सामगें बडू करते हैं ओविजयोंत wasn't that look like jarisan open एर क्लोसिंग मुझे नहीं चाहिए पंच पंच चाहिए अँल अब यू सार आप जैसे प्रोड्दूसर के लिए ही तो लिख ना सर अब ही आपको देता हूं यह आंध्रा का पंच यह चेननई का पंच्छ है और यह केरला का पंच्छ है सर, हाउजट सर, यह सब पूरा मिला के, सर, बैग में रखो, मैंटर बताओ, ओके सर, ओके सर, अब में आपको एक ऐसी स्टोरी सुनाओंगा कि आपको मसा जाएगा, हाँ, हीरो का इगो हिमाले की हैट जैसा है, हीरोन को तच किया न, वो सूपर है, यह सूपर है, नेक्स क्या है बताओ, सर, उधर से हिरोन सोच रही है, कैसा लगा सर, इतनी लंबी स्टोरी पर काम करूंगा, तो मैं ही फ्रेम से आउट हो जाऊँगा, सूपर थैंक्यू सर, आई गॉट अटा चांस, हाँ, थैंक्यू सर, गुर गुरुजी, लेकिन आपको ऐसे लोग क्यू मिलते हैं, गुरुजी, मेरा टाइम ही ऐसा है, हलो, मैं संपत्रा बोल रहा हूं, प्रॉब्लम क्या है, मेरे फ्लैट में पेंटिंग का काम है, करोगे, फ्लैट नम्बो, रिवेरा 136, ओ, क्रिण कंपば स्क में सोःचां। उरा हैं, जया हैं, थैंक्या ह। क्रिणविव, क्रिणव चलुण। को Überleg Tan prince Arangeta士, खपको बाया, क्रिणा तूर में संहा ह। मैंने तो उम्मीदी छोड़ दी थी पर तुमने इसे फिर से वापस कर दिया मेरे फोकस से कुछ भी इसकेप नहीं होता आजा ना चले हादल में ये दोंगे साजन तुमेरा मैं तेरी जनिया मैं सूर पैलस हाद मैं चल कर देखूंगे मैरानी तेरी और तुमेरा राजा ये रंग रूब सब देखों तुमसे मैं ये कहती ये दिल का है बुलावा मैं तो अब बहकूंगी मुझको न रोको कोई भी टोके न मुझको यू रहने दो मैं तो अब बहकूंगी मुझको न रोको कोई भी टोके न मुझको यू रहने दो आजा ना चले हादल में ये दोंगे साजन तुमेरा मैं तेरी जनिया फूब पूब अजानेन, बेद तो से अदिये से कि देख लो तुम ही जानम कोई भी माने ना असवास मेरी से मैं सो मस्तिस कॉछदी डेक से लो तुम드 दो है आढा देकूना तुम्यों ये है मेरा, करू मैं उलला पियारी है आदा, देख न मेरा में तुम भी जानम है प्यारी हर आता देखो ना तुम जरा जीवन ये है मेरा करू मैं उलला है प्यारी हर अदा, देखो ना तुम जरा, जीवन ये है मेरा, करू मैं उलला कोई भी जाने ना, मैं तो हूँ बस ऐसी, अदाए है ऐसी देख लो तुम भी जाना, कोई भी माने ना, बाते मेरी ऐसी आजना जले दुमे ये दुणी, सा जुन तुम जरा, मते रिजानिया सा जुन तुम जरा, मते रिजानिया सा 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 जरा, मते रिजानिया मुझको ना रोको, कोई भी टोके न, मुझको यू रहने दो. आज जाना चले, हादू मै यह दोंगे, साजन तु मेरा, मै तेरी जानिया, हाँ, हाँ. हने कpit हलो सेृ भाई हलो सम्पत-राव के एडिश्नल फ्लैट में तुम ही पेंटिंग काम कर रहो हो न मैं हुप बहाए तुम पेंटिंग काम छोड़के उस लड़की के फ्लैट में उसके सब्कूँ कर रहे हो क्या देखो मैं इस अपार्टमेंट का प्रेशिडंट हूँ, इसे देखना मेरी जिम्हेदारी है, यहाँ परिवार के लोग रहते हैं, यह कोई मॉल नहीं है, अगर तुमने ऐसा किया तो फ्लैट की सारी लड़किया तुम्हारे पीछे आ जाएंगी फिर मैं क्या करूंगा मैं अपने काम पर ध्यान दूँ कि तुम्हारे उपर ध्यान देता रहूं कब तक उन्हें बचाता रहूं आप कुछ जाधा ही सोच रहे हैं मैं सोच नहीं रहाँ पहले ही थोड़ा एलट हो रहाँ देखो मैं सुनिया जी एक बार अंदर तो आये यहां बहुत इंपोर्टेंट डिसकसन चल रहा है आप आ रहे हैं यह मैं आऊं अजया जाए चिकितितो नहीं मैं ही आ रहाँ रूँ रुको भाई आगे से ध्यान रखना जो काम कर रहे हो उसी पर ध्यान दो ठीक है अब भी क्या रहे साथी यहां क्यों आया है एक काम से आया हूं मेरे फाइदे का है क्या तुमने निजाम की नौकरी किया और बहुत सारे लड़ाई जगड़े देखें हैं तुमने तो एक मिनिस्टर के साथ भी काम किया है क्या हो के छोटे से नेता से लेकर हैदराबाद के चेड़ना रेड़ी तक जान पेचाने तुम्हारी साथ में जो मोवमेंट हुआ था उसमें भी थे एंटियार से लेके चंदरबाबु नाइडू के साथ तक गूमे हो तुम पता है आरेस रेड़ी को तो तुमने पॉलिटिक सिखाई और केसियार से मिलकर तुम तेलंग ना भी ले आए सब कुछ तो कर लिया आप क्या करोगे वह सब तो पुराना है नया क्या है वह बोल सब कुछ तो देखा तुमने अब क्या देखना चाहते हो यह सब छोड़के काम क्या है वह बोल अरे रूप क्यों गया मैं थक गया हूं दादा उसे डून कर लाओ अरे गांगी हां उस आत्मी को बाहर निकाल के लाओ ठीक है भाई सब लोग रेडी दो वह आदमी बहुत खतरनाक है यह क्या है पटेल देखो भगवान तुम्हारी परिक्षा ले रहा है जाओ उसको पकड़ो जाओ छोड़ना माद उसको कहां चला गया यह कहीं भाग तो नहीं गया यह इदर आओ इदर जाओ सब लोग जाके देखो इस तरफ जाओ छोड़ना नहीं उसको भागने न पाए जल्दी जाओ जल्दी जल्दी निकलो अरे तु आदमी है या बंदर इदर से उदर कैसे पहुँच गया अबे तु किसी जानवर का बच्चा है कि इदर से उदर कूद गया अंदर कैसे गया तू जल्दी से बे मतलब पेट्रोल भूख रहे हो मुफ काता है क्या अबे जल्दी वापस आओ इधर से जाओ अरे यह इधर आगे इधर आओ जल्दी चल्दी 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 जल भगा ऐं.. चल्दी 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 भागा अरे निकल जाएगा वो तेज चल्दी चल्दी अबे तेरी खोपड़ी खाली है कि मुझे इतना बगारा था है बाल बढ़ा लेने से दिमाग नहीं बढ़ता है उसके लिए मेनद करनी पड़ती है क्या बात है इसको बोलते है असली काम झालिए भी तेरी क्या प्याए़ यजह एंवाएव क्या थे बतार क्याएव क्याएव क्या प्वर्ट थेंजाएव आई सत्ति ओट, आँ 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 सत्ती डर् ऑला करहें। दर्दो रहा है ऌफ्टे अभरेते हजole सत्ति-स्ति-सत्ति-सत्ति-सत्ति-सन्यनन दर्द कम होगा बहुत ज्यादा नवाइस क्रेट कर रहा है तू पहले तू बहारा कम रगुपती डूंट टाच मी क्या हो डर्लिंग देखो इस तरह का काम घर में करना सही है क्या तुम किस तरह के इंसान हो तो यह बात है क्या कि तुम थोड़े टाइम रुको सत्यम को सचाही बता दूंगा चाहे उसके लिए में कुछ भी सहना पड़े ठीक है तुम्हारी वज़ा से मेरी लाइफ बर्बाद हो गई है फुटपाथ पे रहने वाली तुमको इतने बड़े घर में रख रहा हूं यह मेरी गलती है क्या येस ये एक जेल है बट आई वांट टो बी फ्री आ जस्ट वांट तो गो आउट ये बाहर जाना मना है आई एम गोइंग अंडर्स्टान्ड आई वोंट एलाओ यू तो गोट इट तुम्हारी हर बात को मुझे येस ही कहना है क्या रगुपती वाइलेंस और साइलेंस के बीच के डिफ्रेंस को पता नहीं है काब्या को उसको अभी थोड़ा फ्रेश हावा के लिए जाने दो नए तो खराब हो जाएगी रेडी ये स्पेसल इंट्रेस्ट क्यों हमारे बीच को तुम क्यों आ रहे हो तुमको बोलकर बहुत देख लिया काब्या तुमको जहां जाना है जाकर आओ रगुपती जाने से रोक रहा है उसके बारे में मैं देख लूँगा तुम जाओ काब्या थैंक्यू सो मच लड़ी बस करो सनी सनी मैंनत बहुत किया तुने बस कर अभी जाने दे बारा चला भी जा गूर क्या रहा है जाना बाहर रगुपती आरे इधर भी शुरू कर दिया क्या सत्या मा बोलना सत्याम तुम लोगों ने तो इसे बहुत बुरी तरह मा रहा है अरे सत्याम तुझको सच बोलने के लिए दस चांस दिया मैंने बोल दे साच जब तक ये सच नहीं बोलता है के करके इसी मुलिया काटते रहो सच बोल दे बेटा बोल दे बोलू क्या सर बोलो ना सेखर कामूला जैसा सौप्ट बोलू या रामू जैसा रक्त चरितर जैसा बोलू अरे वो सब छोड़ो एक अच्छी सी फैमिली स्टोरी सुनाओ मैं जो भी बोलूँगा अपने स्टाइल में बोलूँगा सर बिना रूके बोलो तो असल में होता क्या है ये सब क्या हो रहा है सोच कर हीरो आ रहा है सर ऐसा हीरो नीचे आ गया ये सब क्या हो रहा है कहां से आई ये लोग हां मैं यहां पर कुछ नहीं कह सकती, पर मुझे को ज़रूरी बात करनी है. ऐसे हीरो नीचे आ गया. वो सब बाद में बताना. मुझे अभी काम है. मैं जा रहू हूँ. नहीं, मैं बहुत दिनों से कहना चाह रही थी. आज मुझे बात करनी है. फिर उधर बाइक के पास हीरोईन इंतजार कर रही है, सर. तुम्हारे पास टाइम होगा. लेकिन अभी मेरे पास टाइम नहीं है. थोड़ा सा टाइम भी नहीं है तुम्हारे पास. अरे ते पूछ पूछ कर लड़की के गले में दर्ध होगा. इधर ही हीरो को इंट्रेस्ट क्रियेट करने का हीरोईन के पास मक्सद है साथ क्रांती प्लीज इस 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 सिच्वेशन ओफ लाइफ एड़ फो मी प्लीज सपोर्ट मी प्लीज क्रांती मुझ पर यखीन करो मेरी बात सुनने के बाद तुम्हें जो करना है करना ओके यह तो लड़की ही सिर्फ बोल रही है हीरो के बारे में भी कुछ बोलो वह क्या साइलेंट हीरो है अरे गोलू बाबू बहुत दिनों के बाद कोई अच्छी सी हिंदी कहानी सुना रहा है तुम अब तक कहा थे सौरी गुरुजी एक इंपोर्टेंट मीटिंग है ना वहां मुझे अपनी इंट्रिजेंज दिखानी है अच्छा निकलता हूं गुरुजी बाई क्या भाई सौरी सर मुझे फील हो रहा है क्या फील हुआ है अब मेरा मूद ठीक नहीं है सर अब मैं आगे की स्टोरी नहीं सुना सकता हूं जहां अच्छा एट्मासफेर होगा वही कहानी सुना सकता हूं उटी जाना होगा चलता हूं सर ए रुक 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 हमारा दो साल पहले मेरे पापा के बिजनेस पार्टनर ने उन्हें बुरी तरीके से चीट किया था सारी प्रॉपटी बेच कर उन्हें लोन पे करना पड़ा मैं MBA फाइनल एर में थी स्टडीस छोड़कर मुझे जॉब करने की नौबत आ गई मुझे जॉब की बहुत सरूरत थी इसलिए मैं दूसरे दिन फिर उससे मिलने गई वेल्कम थैंक्यू रगुपथी ने बोला है कि वो एक इंटेलिजेंट को लाने वाला है मैं बाद में कॉल करता हूं झालो को ओके हेलो नाइडू हाय रगुपाती गुद आओ बाती या इंग गुद इस जिस कावया वो सिट कावया प्लीज बी सिटेट रगुपती ने रफर्किया तो इन फॉर्मलिटी की कोई जरूत नहीं है हिस मैं ब्रदर हेलो है तुम्हारी फैमिली में या रिलेटिव में कोई भी पॉलिस पॉलिटीशन लॉयर्स या ऐसा कोई है क्या नौ सर नहीं है ना तैट्स गूड आपका प्रोफाइल भी बहुत अच्छा और क्लियर है इसलिए यूर अपइंटेट 25,000 सेलरी बाकी काम के बारे में रगुपती आपको समझातेगा जॉब क्या है सर रगुपती वाट इस दिस रबिश वो क्या है की कॉंटिनियो फिर उन्होंने ओफिस में मुझे सारे स्टाफ से इंटिड्यूस करवाया और बिजनिस के डीटेल्स को मुझसे कहा गया सब कुछ सीक्रेट रखना है और मुझे अपने क्याबिन में ले गए यह मनी ट्रांजेक्शन का बिजनिस है अगर एक कस्टमर 10,000 पे करता है तो वीकली 2,000 के हिसाब से पूरा 16,000 प्रॉफिट मिलेगा उसी तरह अगर कोई 20,000 पे करेगा तो चार महिने में 36,000 प्रॉफिट मिलेगा उसको और अगर एक लाइफ पे करेगा तो गोल्डेन चांस परमानेंट मेंबर बोलके रिकरगनाईज करके सर, लेना 1% है और वापस देना 5% है वो भी इतने शॉर्ट पीरियट में हाइस पॉसिबल वेरी गूट कॉश्चन हम 20 मेंबर से लेते हैं तो सिर्फ 5 लोगों को देते हैं वही अगर 40 लोगों के पास से लिया तो सिर्फ 10 मेंबर को देने पड़ेंगे सर, मुझे एक छोटा सा डाउट है हाँ, बोलो ना फ्यूचर में हमें जो भी रेस्यू पे करना है वो अगर हमारी कमपनी के पास नहीं रहा तो फिर क्या होगा सर? इसलिए तो कमपनी के बिजनेस जूबने न पाए इसलिए बिजनेस डेवलप्मेंट ओफिसर पोश्ट के लिए कावया को अपाइंट किया है तुमको अगर और कुछ डिटेल्स चाहिए तो हमारा राजु जो है ना असिस्टेंट मेनेजर होगा उससे पूछ ले ना कुछ भी हो जाए मुझे जॉब चाहिए थी तो मैंने राजु के पास से सारी डिटेल्स ली कमपनी से संबंदित सारे वर्क मैं ही हैंडिल करती थी एजिन्स के लिए गिफ्ट ऑफर्स भी रखते थे बहुत सारे लोगों को जॉइन कराने के मेरे आइडिया से बिजनेस डवलेप्मेंट क्लास और कॉन्फरेंस भी शुरू की मैंने एजिन्स को टार्गेट करके हर डिस्ट्रिक में हमने एक ब्रैंच भी ओपिन किया और टर्न ओवर लाखों से करोडों तक पहुँच गया और कमपनी ने मुझे कार और फ्लैट भी दिया हमारा ये पोजिशन देखकर हमारे सारे रिलेटिव्स हमसे मिलने आने लगे और वो लोग मेरे घरवालों से मेरी शादी के बारे में बात चीत करने लगे ये सब चल रहा था और इन्ही सब के बीच रगुपती एक दिन मेरे घर आके मेरी ममी पापा से अपनी बेटी की शादी मुझ से करवा दो इस तरह की बाते करने लगा ममी पापा को भी कोई प्राबलम नहीं थी और उन्होंने मेरे पास कोई आप्शन नहीं छोड़ा मुझे सोचने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए इस रखुपती के सेंट्रल पॉलिटिक्स में जाने के बाद भी स्टेट पॉलिटिक्स में कुछ बंद नहीं हुआ होगा है ना स्वामे जी सर गुरु जी थोड़ा रिफ्रेश बीज बीज में से छोड़ना गलत है स्वामें बोलो नाइडा ने मजो फोन करके इवरनिमे फंक्षन हे दोनुस साथ में आना ओडर दिया और हम दोनों उस फंक्षन में साथ में ही गए थे वहीपर बें उन सब से पहली बार मिले थे हाई गाईस कव्या ये सब हमारी कंपनी के पिलरस हैं इन सब के आइडिया से हमारी कंपनी शुरू हुई है ये सब कोन है तुम्हें डाउट हो रहा है क्या थैंक यू रेक्स अल बस लोगो के शादि नहीं हो जाती है क्या कॉंग्रेट्स प्रॉक लुक ब्रो लगुपति रड्स काव्या, हाज कल फ्रार्ड्स लोगों की शाधिवी हो जाती है क्या कांग्राड्स डूड कांग्राड्स मेरी ऐंसे है सो वोट तो तो मुझे सिखाएगा की क्या बोलना है यो बैटर स्टे अवफ्रम मैं नहीं, Sunny, this is not fair. Sunny, just leave it. मैं समझ गई थी कि Sunny और रगुपती की बीच में बहुत जादा प्राब्लम्स हैं. और एक दिन जब रगुपती नहीं था, तब मैं नाइडू से मिलने गई थी. और मैंने उनसे पूछा कि कंपनी के एक्टिविटीज में आप क्यों ओफिशली नहीं देखते हैं? काव्या, मुझे सेल्फ पब्लिसिटी पसंद नहीं है. लेकिन लोगों की पब्लिसिटी से अगर हमारा कोई फायदा होता है, तो अच्छी बात है. सर, आपकी बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन आप जैसे लोग, लोगों के लिए इतना अच्छा काम करते हैं, उनके बारे में सोचते हैं, उनके लिए स्कीम लेकर, लोगों से दूर होकर भी, अगर उनके साथ रहेंगे तो उन्हें बहुत जादा हिम्मत मिलेगी सर, और स् अच्छानक उसका फोन आना ही बंद हो गया, मैंने सोचा नाइडू ने मेरे बारे में उसको शायद कुछ बताया होगा, इसलिए उसने ये डिसीजन लिया, ये सोचकर मैं बहुत खुश थी, लेकिन… और हमारा पैसा अभी नहीं मिलेगा, हमको चीत किया गया है, सोचकर, पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट कर रहे है, पुलिस उनके बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहे है, उस कंपनी के एंप्लॉईस को ढून रहे है, आगे के मुख्य समाचार इस तरह से है, हेलो रग रगोपती, टीवी में देखा न, फिर पूछ क्यों रही हो, मैं अभी पुलिस स्टेशन जा रही हूँ, फिर तुम्हारे मा और पापा को बचाने के लिए कौन आएगा, फिर मुझे रगोपती के बताये जगह पर आना पड़ा, नाइडियू सबको शेर मिलना चाहिए, सम खाविया, तुम्हारे आसू, तुम्हें तकलीफ के लाबा कुछ नहीं देंगे, लेकिन धेर सारा पैसा तुमको लगजरी लाइफ देगा, यू गॉट इट, क्यो रड़ी साब, ऐसा करके मुझे और लोगों को भी धोखा दिया है आप लोगोंने, हाँ हम साब, इंसान ही सुहत आया तो साल्ट ही रहेगा, अपने लालश के लिए, आप लोगोंने लोगों को बेवकूप बनाया, ब्रांड अलग होता है, फिर भी ब्रांडी एक ही है, फूल अलग अलग होते हैं, लेकिन कुल दस्ता एक ही, पैसा कैसे आया वो माइने नहीं रखता, कितना आया व माइने रखता है, अभी भी कुछ नहीं, बिगड़ा पुलिस को सरेंडर कर दीजे, और सारा पैसा वापस कर दीजे, डिल करना तेरे हाथ में, घट करना तेरे हाथ में नहीं है, इसलिए, हमारी सोच बदलना, और तुम को यहां से भागने का चाहांसी नहीं है, Do only what we say, there is no option. Mute में हुआ होगा, माइन साउंड में नहीं आया होगा, क्या बात है, रगुपती बहुत गुस्से में आ रहा है? क्या बात है, रगुपती? वो सत्यम दस करद रुपे लेके भाग ज़िए, उसने ऐसा क्यों किया? है? तू फाल तुमें अपनी नाक मत खुसा भीच में है, मेंबर्स में वो सत्यम ऐसे खलती क्यों किया? ये सब सोचने के लिए हम सभी के पास इतना टाइम नहीं है, समझे? रगुपती, मैंने एक डिसीजन लिया है, हम सब चोरी के पैसो को लेने के लिए सोच रहे थे, अब वो सत्यम अकेला ही 10 करोड रुपे लेकर भाग गया है, इसलिए इस मनी डिस्रिबूशन को मैं रोक रहा हूँ, इट्स माई ओर्डर फिर सत्यम को पकरने की जिम्मेदारी किसकी है? रगुपती नहीं उसे कमपनी में जुइन करवाय था, तो ये ऊची की जिम्मेदारी है Naidu, सत्यम को मैंने ही कमपनी में इंट्रिदूस किया था था थाना, थोड़ा टांट तो, उसे दुबारा, कमपनी में लाने की रिस्पोंसिबिटी मेरी, तब तक के लिए गुड़बाय, कभ्या, चलो चलते हैं, आम नोट कमिंग अनिवेर विद युँ, टेल मी वाय डिद यू दू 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 मी शट आप एंड कम वित मी यह सब क्या है नाइडू यह हमेश्था इसको कुछ ना कुछ बोल देता है और यह कभी उसको कुछ नहीं बोलता है तो क्या भी गाड़ा है बताओ दस करोड रुपए कहे हैं हाल तो क्यों कर रहा है मेरे रिलेटिव के घर में बिलकुल सेफ रहेगी मेरे ममी पापा ने रगुपती के डिसीजन को सपोर्ट किया मैं कितना भी कहती रही लेकिन उन्होंने मेरी बात का जरा भी यकीन नहीं किया और उसके बाद रगुपती ने मुझे अपने ही फ्लैट में क्याद करके रख लेकिन तुमने मेरे ममी डाड़ी को यह कहा था कि तुम अपने रिलेटिव के यहां पर मुझे रखोगे और अब यह क्या तुम अपने फ्लैट में रहने को बोल रहे हो च्छा तुम इतनी छोटी सी बात को फिल कर रही हो उस सत्यम के मिलने तक तुम्हारे रिलेटिव से म स्कैम का पूरा पैसा रगुपती के पास है ये तो मैं जानती हूँ लेकिन कहा है ये मुझे पता नहीं नाइडू ने इतना पैसा आखिर रगुपती को क्यों दे दिया क्या कारण होगा इसका नाइडू को IT रेट्स का बहुत खत्रा है लेकिन रगुपती को कोई नहीं जानता नाइडू के बहुत सारे प्रपरटीज रगुपती के ही नाम पर है और इसलिए सनी को रगुपती से प्रॉब्लम है अगर नाइडू को कुछ भी हो गया तो रगुपती के नाम पर ही सारी प्रपरटीज है और वो कुछ नहीं कर पाएगा, और इसलिए सनी और रगुपती दोनों ही सही वक्त का इंतिजार कर रहे हैं. क्या हुआ रमिस जी, इतने उदास होकर कहां से आ रहे हो? मैं क्या करू करून जी, शादी से पहले राजा था, शादी के बाद दास हूँ, वो पूछना भूल गया मैं, वो टी सेट के ऊपर जानवर की फोटो लगा के घूमने वाला, अरे बापरे, उसके बारे में क्यों पूछ रहे हैं आप? उससे पूछो न, वो मुझे जब भी दिखता है, मैं उससे पूछता हूँ, काजल अगरवाल ही दिखाता है और वही सुना देता है, अब मैं क्या करूँ, आप ही बताइए न, फ्लैट किसके नाम पर एग्रिमेंट हुआ है, वो लड़की जो उसके साथ रहती है न, उसी क नाम पर है, तो उस लड़की से पूछ रखते हो, जब वो आये थे, उसी के अगले दिन गया, आखों से मार डालती है मुझे, लेकिन मैटर क्या है, वो तो मुझे पता नहीं है, किसी खतरनाक हौरर फिल्म की मिस्ट्री है सर, ये संपत राव के एडिशनल फ्लैट में पें है, वो दिख भी नहीं रहा है, और उसके साथ बात करना भी बेकार है, अपार्टमेंट के प्रेसिडेंट होकर मुझे पता नहीं, हमारा स्टोर रूम एक हपते के लिए चाहिए ऐसा बोलके, सेकेटरी से चाह भी छिन के ले गया, फिर तुम क्या कर रहे थे, सर्म नहीं आ है, रुको, एक करूर रुपया खर्चा करके इधर फ्लैट लिया है, तुम अपनी मर्जी यहां चलाओगे, इधर हम भी शेर हैं, बिलनी नहीं है, रमेज जी, आप जाओ, आप टेंशन मतलो, मैं हूना यहां पे, कुछ नहीं होगा क्या जी, यह कैसा साउंड है, अरे वो, ब्रह्मा नंदम को कोवई सरला ने मारा था ना, उसकी आवाज आ रही है, श्री निवाज जी ने डॉल्वी सिस्टम खड़ीदा है, उसी के स्पीकर से आवाज आ रही है, अब आप जल्दी से अंदर आ चाहिए, ठीक है, ठीक है, अरे बापरे, कैसे मारा है मुझे, श्री निवाज जी, आपने उसे उंगली क्यों की, मेरे लिए वो डेमो देखा सकता है, नहीं सोचा था, जियोड से लग गई क्या, मेरी बीबी जब मुझे मारती है ना, उससे तो ये बहुत काम है, लेकिन क्या करूँ, सब के सामने बे जती के बारे में भोल जाते है, सही है, लेकिन मुझे यकिन तो होना चाहिए ना, रमेज जी, वो बात मुझ पर छोड़ दो, वक्त को पीछे नहीं ले जा सकते है, लेकिन सिच्वेशन को बदल सकते है, कैसे, क्या हुआ रमेज जी, इतने उदास होकर कहां से आ रहे हो, मै इंडिया और पाकिस्तान के बारे में बात करेंगे, आहा, श्री निवास जी, आप तो सुपर हो, चाचा जी, मैं तीन फिट का हूँ, मेरे डैड़ी छे फिट के है, आप से कितनी बार पूछा, आप सच बोलते ही नहीं हो, मेरी मा कहती है कि आप जो है चाचा जी की तरह दिखते है, अब इसमें सीक्रेट के है चाचा जी, हाँ, रखुपती कहा है, सत्यम से सच बुलवाने में लगा हुआ है वो, अच्छा वो, तुम्हारा भाई सन्नी कहा है, अरे उसके और मेरे भाई के भी जगड़ा हुआ था ना, इसलिए मैं उसे लेकर नहीं आया, अच्छा है, यह कौन है, मेरे चाचा जी, रखुपती, यहाँ कोई भी बाहर का आदमी नहीं है, रखुपती के आने के बाद मैं मैं मैंटर देखूंगा, अच्छा यह बताओ सत्यम के मैंटर का क्या हुआ, अरे डोंट वरी नाइडू, सत्यम से पैसे रिकवर हो गए ना, अगर उसे ऐसे ही छोड़ दिया तो हमारे बारे में सब को बता देगा, यह गैरेंटी है, तो फिर सिंपल है, उसके शेर उसको दे देंगे, ओके ऐसा ही क क्रांडान से रि Economist से प्ientsण सस्थैन को बता बाले तो हुआ गल गलता है, तो हुआ तो महुआ झापा च ansch म अख़ता है 이제 बता है, उसे खिखंया को बता चल है, जिक के पीजता है, 29, 16, 27, 21, 20, 22, 21 नेड़ू, हमने जो कहा है नेड़ू, हमने जो कि अच्छे से समझा दो काविया काविया करके हर वक्चिलाया ना करें काविया के लिए मैं हूँ और मेरे लिए काविया हम दोनों एक दूसरी के लिए पनें और यही फाइनल है काविया फुल कन्फूजन में होगी ना काविया की सारी कन्फूजन दूर हो चुकी है क्योंकि उसके लाँ और कोई उप्शन नहीं है एक बात याद रखना इस प्लैन में अगर कुछ भी गलत सिच्विशन आती है तो उसे फेस करने के लिए इसे यूज करना पड़ेगा क्योंकि आती है क्योंकि आती है दिल ये मेरा जाना मेरी ये सुनलो धड़के है दिल ये मेरा जाना मेरी ये सुनलो जानो तेरी फीलिंग बैकी बैकी सासे आच्छा मेरे यारा ढूंडे तुझे मेरे बाहे हमाने लोना दिल का कहना दिल में समा जा रे उसमें ही मुझे को सब हा दिखता दिल को चुरा जा रे धड़के है दू ये मेरा जाना मेरी ये सुन लो धड़के है दू ये मेरा जाना मेरी ये सुन लो दिल करता है मेरा दावा सुले रानी आजावे तू ही दिल में बस्ती है सुले रानी मीठी मीठी प्यारी प्यारी लगती है मुझको वेसी स्वीटी स्वीटी न्यारी न्यारी तू क्यों लागे प्यार तुझे करती हूँ मैं मुझे कभी ना चोड़ना कभी ना जाए दूर तू तुझे ही ढूंडती हूँ मैं मरता है तुझे पे दिल कितना, ये बताए कैसे आके, ये सुन लो, ये दिल तो चाहेगा तड़के है दिल ये मेरा, जाना मेरी ये सुन लो दिल ये मेरा, जाना मेरी ये सुन लो ओ, हलो ये कहती हूँ, मैं दिल ये तुमको चाहेगा चाहे तु कहीं भी जाहे, दिल ये ढूड़ेगा सुन ले जाना, दुझे कहते सुन ले जाना आ, मिल ले दिल ये जाना, तुझको देखे, भुद को पाया तुम मेरे इस दिल में हो और दिल कुछ मागे ना कभी ना तुछ को बूले हो, कभी ना जूटे है प्यार हां ये दिल ना तुछ बिन लागे हां, मैं हर बन सोचू सोचू, हा सोचू, ना दिल ये लागे हां अरे गोलु बाबु, एक घंटे से मैं यहां पर इनके साथ स्टोरी सिटिंग के लिए तुम्हारी वेटिंग कर रहे हैं सारी गुरुजी, स्टार्ट किजिए हाँ, रेडी रेडी सिनेमा अलड़ी आ गया है, फिर मैं सुनाओंगा तो अच्छा निय लगेगा रेडी मतलब रेडी सिनेमा की स्टोरी नहीं, बलकि तुम हमारे लिए जो स्टोरी सोच कर आया हो, वो सुनाओ सिर्फ सुनाने के लिए ही नहीं, तुम्हारा डिरेक्शन बदनने के लिए मैहा पर आया हूँ काहनी सुनाओ नहीं लेकिन क्यों? मैटर है क्या करने के लिए? फेस्टिवल करने के लिए कैसे? टॉलिवुट के एक पुराने फेमस हीरो के पोते की मुवी का आडियो रिलीज है, हम लोग वही जाने वाले हैं उससे हमारा के संबंद? मैं अपने कॉंटेक्ट यूज करके तुम्हें आडियो फंक्शन में लेकर जाऊंगा फिर तुम दोनों को उस स्टेश पर भेज दूगा उसके बाद? हीरो की फैमिली जैसी फैमिली इस पूरी दुन्या में किसी की नहीं ऐसा बोलना है हमारे हीरो जैसा कोई हीरो नहीं है अगर कोई हुआ तो मैं उसे माड आलूँ गा ऐसा बोलना है ठीक है थीक है देखो भाई तुम इस स्टोरी पर आजाओ कुछ नहीं, अगर हीरो अच्छे मूड में हुआ, तो अच्छा वक्त देख और उसके घर जाकर उसके पैर पर अपना सर रख कर नमस्कार करना साब सेट हो जाएगा अरे भाई, यह सब तो ठीक है, इस्टोरी क्या है? यह फिर से स्टोरी पूछ रहा है, अरे स्टोरी किसे चाहिए, किसे चाहिए? हीरो की डेट्स अगर हमें मिल जाए, तो कहानी बेकार होने के बाद भी फिल्म हिट हो जाएगी अगर यह साथ रहा तो आपका खुछ नहीं हो सकता आपको स्टोरी सुनाने में टाइम बरबाद हो जाएगा, गुडबाए कमर्सियल करने के चक्कर में नया सीन एड करना छोड़ो और सच्चाही बताओ, स्वामी थे बताओ की बताओ ए रगुपती, सत्याम.. मार दिया वाट रिंक अच्छी है रगुपति को काविया से रुमायंस करने में इंट्रेस्ट इतना जादा है कि किसी और कामें कॉंसेट्रेशन करी नहीं पा रहा है आरे उसके बारे में रगुपति को पता नहीं है वो बहुत ही चलाग है आप बस देखते ही रहो वह हमारे बंदे को भिखारी बना देगी नैडू हाँ रगुपति वैसे कब आ रहे हो तुम मुझे सनी ने काम दिया है वो काम पूरा करके आता हूं ठीक है अपने आने से पहले ना उस रेड़ी साब को भी इनफॉर्म कर देना इस अफते में शेरिंग का काम करना ही है अच्छा सेर आप घर जाके आपके पास जितना भी गोल्ड है वो सब लेकर तयार हो जाहिए मैं फोन करूंगा तब आप आजाएगा हाँ ठीक है तुम चलो मैं आता हूं ठीक है हेलो आंटी हाव यू या या काविया इस डूइंग गूड आंटी वो मामला सॉल्व हो जाएगा उसके बारे में आप टेंशन मत लीजिए क्या रहे प्रेमिन्ट होग या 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 लड़कियों को चेड़ने आया यहां यहां पर मैं क्यों आया हूं तुम्हें समझ में नहीं आएगा बेटन सी अबने आएगा यहां चाहिए अबने आएगा यहां यहां तो दोड़ेगे निए रूचाँ आएगा यहां पारविया यहां बोलाव से कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो दो कर दो कर दो फ़ने एपने के लिए मका दिए ने आल रवान के लिए बाइब दूना अनले हैं प्ड़ना अनले हैं ऩाले हैं प्लिए जाँ झाल प्सांट झाल कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है स्रीनिवास जी यह इस साइट का लिफ्ट काम क्यों नहीं कर रहा है एक सपता हो गया एसोशीयेशन में कम्प्लेंड किये अब प्रिसेडेंट्ट ने कुछ नहीं किया तो मैं क्या कर सकता हूं सब कुछ प्रेशिडेंट ही करेगा क्या और नहीं तो क्या आप इतने बड़े स्टेज पे हो वो छोड़ो आप कहां से आ रहे हो खुशी की जगह से फिर दुखी क्यों हो दस दिन पहले ही उसको इसकी मा के घर छोड़ा आया गोवा क्या नहीं बैंकोक पूरी से मिला क्या आ उस तरफ नहीं कया मैं तुम तो बड़े ःमांटिक हो फिर नहीं तो क्या तो ही है ना आर के अपाट्बेंट का प्रेसिडेंट। तुम कौन हो मैं रगोपती का भाई हूँ रगोपती वो कौन है तुमें उनके बारेमें नहीं पता है हमारे बारे में पता नहीं है क्या डैड बॉडु भी नहीं मिलेगी देखो भाईं डरने का सिम्टम मेरे बॉड़ी में नहीं है, वो क्या है ना, कि मेरी वाइप ने मुझे मार मार के रॉट जैसा बना दिया है, समझ गए ना? यह दर कोई, रंग का डबबा लेकर गोम रहा है, तुम्हें इसके बारे में पता है क्या? अच्छा यह बात है, अब मुझे समझ में आ गया है, अब तेरा स्क्रीन प्ले छोड़ कर मेरा वर्जन सुनो, तेरा वो भाई है ना, बहुत ही निगेटिव करेक्टर है, उससे बात करो तो बहुत गुसे से अटेक करता है, संपत राओक के फ्लेट में आये हुए उससे दो स सबáo हो गये, अपाइटमेंट में किसी को भी अभी तक उसका नाम और पता नहीं मालूं चला है, वो बताता नहीं है, और हमको पता नहीं लग gonna दिया, और किस्ती का बारे में पूछ ना हूँ ता dop मेरे बाई के बात कर रहे हो? लिग, तुमने मुझ से पूछा है ना, तु करना है बोलो ओल्रेडी मैंने कर दिया है भाई आप जिसको भावी सोच रहे हो ना उसी लड़की को दिखा कर शाम के वक्त संपत राओने किया था वो क्या है काजल अगरवाल की बाहों में जाने के लिए सोच रहा था तुम पागल यसी बात मत करो पागल नहीं तुम उनके बारे में कम सोच रहे हो उस लड़की को कंट्रोल में रखना होगा मैं कंट्रोल में रखूंगा तुम्हें करना है तो करो मैं तो सिर्फ एडवाईज दे रहा हूं इसका मतलब तुझे भी पनिश्मेंट देनी होगी देखो भाई अपने जिंदिगी भर के गम को बैंकोक म अपने जब आज़ देखो कंट्रों अपना है तुम्हें कुछ तुनीन है तुम्हें कुछ थुम्हें कुछ थुनीन नहीं है ओ शिट ये नायदू का फेरिट पॉड़ था ता शोरी रखूपती इज रखे इन भाई मिस्टेक अट अगेट अनाध बॉटल तेत्स यहाँ करना पूर चाहँ कि पूर खानने शूर्यार पार अगाँ कि पूर्यार काधिया, क्या हुआँ, कि एनिजिंग रॉंग कि सनी आया था कि सेलर में मेरे साथ मिस बिहेव किया उसने पूरा पैसा मेरे पास ही है और मेरे साथ ही में डियेट आना होगा ऐसा कहा मैं समझी नहीं पाई वो क्या कह रहा था कि सनी सनी दर क्यों है कि उसकी हिम्मत इतनी बढ़ गई हो सकता तुम्हें कोई गलत फैमी हुई हूँ कि पताया उसने तुम्हारे बारे में क्या कहा रगोपती को मारूंगा मार डालूंगा रगोपती को कि अदो कि अदाती कारूंगा कि अदाती को रगुपती रगुपती पैसे क्यों लेकर गया है पता है ना तुम्हें फिर भी क्यों पांगलों जैसे बीएव कर रहे हूं पैसा सनी लेकर क्यों जाएगा हम सब तो एक ही ग्रूप में है ना फिर वो मुझे चीत क्यों करेगा कि अपार्टमेंट का प्रेसिडेंट हूं मैं कितनी बार बोला तुमको यहां किसी को देखा है क्या मैं अपनी बात नहीं कर रहा है कोई नया था क्या मुझे कैसे पता होगा सर मैं तो यहां पे नया हूं क्या हुआ है तुम उठो सर आखिर तुम लोग लड़की हुए नहीं हूं मैं आपे काम करने के लिए हूं मारना थे किसी और को रख लीजे यहां के मुझे मुझे बारने लगे अपार्टमेंट में कौन आता है कौन जाता इसे कुछ पता निदूखी करता क्या है यहां पे ब्रदर मेरे एक्स्प्रेशन का मीनिंग इसे क्यों मारा वो नहीं है असल में मैटर क्या है यह मुझे बता हूं है अबार्टमेंट में कोई नए आदमी आया था क्या नए आदमी को नहीं पुराने आदमी को ही नए तरीके से देखा था आखिर कैसे देखा था वो क्या है क सब्सक्राइब के पूछोगे तो प्रॉब्लम भी हो सकते हैं। अपने फ्लैट में कुछ काम करवाना है। इसलिए तेरी वरकिंग स्टाइल देखने के लिए आया हूँ। रेटी जी मुझे काव्या और सणी के बारे में रगुपती से परसनल बात करनी है। मैं जब फोन करूंगा तबाप आईएगा काभिया के मैंटर में मेरा सपोर्ट तुम्हारे साथ है मैं तुम्हारे साथ हूँ रहो पती हमा रहे है कि अग मैं तुम्हारे साथ है साथ निए टूम्हारे साथ है झाल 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 मतलब तुम पैसो के डिस्ट्रिब्यूशन के भी बात करने वाले हो क्या तुम पैस्ट्रिब्या तुम पैस्ट्रिब्या उधर भी चगड़ा करेंगे तो पुलिस से पकड़ी जाएगे यही प्रैंसिपल हमको भी मानना पड़ेगा हम समने चोरी करके लोगों का बहुत सारा पैसा चुराया है वो कोई छोटी मुटी बात नहीं हम सबने मिलकर एक इतिहास रचा है अगर हम लोग फिर से ऐसा ही तो हमें एक दूसरे पर भरोसा करना होगा यह याद रखो रखुपती अब एक परसनल बात करते हैं जिस बारे में मैं तुमसे बात करना चाहता हूं हो सकता तुम्हें इस बात से बहुत दुख होगा तुम कावया के बारे में बात कर रहे हो क्या है येस डेट्स राइट देखो रगपती, अगर काविया इस बारे में कोई डिसिजन लेती है, तो तुम्हें उसके बारे में कुछ भी गलत नहीं सोचना चाहिए. तीक है, मैं तुमसे सैमत हुआ. गुड. गुड. रगपती, अब पैसे लेकर आओ. हम डिस्ट्रिबूट करेंगे, तब तक ड्रेदी भी आजाएगा. जो आए दिरूँ पर में कि रगुपति कीज कीज तेरे पास ही है ना वाट मैं उन कीज की बात कर रहा हूं जो तेरे पास है मैंने भी उसी कीज के बारे में बोला जो तेरे पास है तुझे समझ महा रहा है तू क्या बोल रहा है मैं कोई नई बाते नहीं कर रहा हूं सनी सनी भाई रगुपति खुल के बाद करना चाहता है करने दो उसे रगुपति वाट इस दिस एडू सनी मेरा फ्रेंड है उसको धोखा देना मुझे पसंद नहीं टेकिट गुड़ लग सनी रगुपति तू पागा लोग है हुख्या रगुपति तू पागा लोग है हुख्या रगुपति जिए तुझे, तुझे काव्या चाहिए रहु झाल मुझे, तुझे काव्या चाहिए रहु झाल रखुपती, रखुपती, लिसन, सनी को माँ दिया, अब पैसा, पैसा कहा है? अब एक रड़ी ही हमारे पास ऑप्शन है, कमपनी के डॉक्यूमेंट्स भी उसी के पास है, और रड़ी यहां आने के लिए रड़ी हो सकता है, बस नाइडू के फोन से कॉल करो उसे, ओके? नाइडू का फोन है, हाँ नाइडू, बीच पे हैं, डाबा पे खाना का रहे हैं, खाने के बाद आएंगे, काविया, फ्रेश हो जाओ, और जो चाहिए पैक कर लो, काविया नाइड़ी हो जाइड़ी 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 कि अपने घर में कोई प्लास्टिक बैग है क्या कि अपने घर में कोई प्लास्टिक बैग है क्या कि अ हुग झाल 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 इतने पैसे लेकर भागने के लिए हमारे पास जाल पास, पॉफेक्ट आईडिया नहीं है ग्रुप में सणी और रगुपती के बीच का जगडा ही खमारे प्लान का स्टाफ है फर्स्ट कहां से स्टार्ट करना है हलो हलो सनी, आम काव्या वट अ सप्राइज यह तुम मुझे कैसे कॉल कर रहे हो मेरा नम्मर तुम्हारे पास रगुपती तो कभ ही नहीं दे सकता anyways, बेबी क्या चाहिए बोलो तुम चाहिए मुझे वाट I love you, Sonny वाव, is it true? ओके, तो बताओ कहा मिलना है दस मिनिट में सेलर के पास और रगुपती तुम्हे कुछ रगुपती तुम्हे कुछ हुआ तो नहीं नहीं? तुम्हे कुछ हुआ तो नहीं है? तुम्हे कुछ को करांती ने लगुपती के फ्लैट से पैसे लेकर सन्नी को क्यों दे दिया उदर बैग तो क्रांती ने रखा था लेकिन सन्नी को काविया ने बताया कि वो बैग वहाँ है तुमने क्योंकि टाइम भी आया है ना सनी तुम्हें वेवकूप बनाने के लिए वो हमारे प्यार की बीच में आ गया तो मार दूंगा रगुपती को मार दूंगा ये बात पता चल गई तो रगुपती उन्हें क्यों शांस देगा बैचारे सन्नी को इस बारे में पता नहीं है ना एक्जाक्टली उसके बाद मैं यही बोलूंगी सनी मुझे इस वाइलेंस का अंत साइलेंस से करना है तब ही हम दोनों शादी करके खुश रह सकते हैं मुझे इंसान बना रही हो काव्या आई लव यू आई लव यू सो मच क्या करना है बोलो टेल मी अगर नेक्स्ट इसमें अगर नाइडो इंवॉल्व हो जाए तो हमारा प्लान पक्का वकाउट होगा सन्नी तुम्हारे भाईया से ही तुम्हें हैंडल करवाना है नहीं तो इस रखुपति को मनाना बहुत मुश्किल है फिर से रखुपति तेरे लिए तो भगवान से भी लड़ सकता हूं रही आली सन्नी ओल्वेस विथ यू बेब ओके सनी बाई गलत है धोखा है बहुत बड़ा धोखा है वो सब तो ठीक है लेकिन ये थम सिंगनल्स क्या है अरे साइजी आप दुखी मत हो ये धोखा देने वाले को धोखा ही मिलता है ओ तो फिर जो सन्नी लेकर गया उस बैग में अरे पागल दिमाग है क्या तुझ में क्या खाता है तू इसलिए तो वह मर गया है अहां सभी है सनी को कॉल करो और मैंने जो कहा उसे बोलो है काव्या है एनी प्रोग्रेस तुम्हारे बारे में रखुपती को पता चल गया है और जल्दी से अपने भाई को लेकर यहां पर फ और अगर रखुपती ने नाइडू को फोन कर दिया तो क्या करेंगे नो प्रॉब्लम काव्या तब तक सनी की बाते हैं सुनकर नाइडू के सर के दर्द को बढ़ने से कोई नहीं लोग सकता बाई आपके साथ कुछ जरूरी बात करनी है पर आज नहीं क्यों हमने गोल्डन चांस में जितना भी कमाया वो पैसा आज डिस्ट्रिबूट करना है उससे पहले मेरा मैंटर सॉल होना जरूरी है किसका आई लव यू सनी पर रगुपती का क्या होगा उसे आप देखेंगे सनी का फोन आफ होने के बाद रगुपती नाइडू को कॉल करेगा और तब तो बस सिफ दो बाते होती हैं जस्ट टू लाइन्स पैसे लेकर रहा हूं हमार है उस टाइम पे सनी पैसे लेकर के गया है रगुपती ऐसा डिसकस करेगा ना तो भी कुछ नहीं हो पाएगा पर ऐसा क्यों तब तक इस मैटर के बारे में सनी नाइडू को सब कुछ बता करेगा तो नाइडू कुछ और ही सोचता होगा काव्या मिस हो गई है ये बात जब वो लोग सोचेंगे तो नाइडू सोचेगा कि पैसे सनी लेकर के गया है रगुपती ने ये प्लान बनाया होगा नाइडू इसी उधिरबुन में लगा रहेगा तब ही रगुपती थोड उनके इंटेंशन को बाहर आने का वेट करेगा सनी के बिहेवियर और नाइडू की बाते सुनकर रगुपती को शक हो जाएगा और वो घुसे में आकर सब को गोली मारतेगा मेरी डार्लिंग के डार्लिंग तुम हो ये पता लगने के बाद तेरे बारे में जानने का विचार करना सिर्फ बेवकूफी है बट तूने एक प्लान बनाके मेरे प्यार को इस्तेमाल करके तूने उसी से मुझ पे अटेक किया कि उस बात के लिए तुझे हैट्स ओफ यार कि आप लोगों को तो क्लाइमेक्स में आना है अभी क्यूं है क्लाइमेक्स है सर नाइंध फ्लोर पे जाना है हम लोगों को लेकिन क्यूं कुछ नहीं सर आपके अपार्टमेंट में से किसी ने हमारे पुलिस टेशन में फोन करके बताया कि यहां बुलेट्स फाइरिंग का साउंड आ है इसे क्यों चिल्दा रहे है सर चलिये चलते हैं ना यह अपार्टमेंट किसका है मेरा और मेरे बिजनेस पार्टनर अरजुन का है इस फ्लैट में और कौन रहता है कोई नहीं रहता है यह सिनेमा ओफिस के लिए हमने खाली रखा है और इसको ready करने के लिए हमने एक लड़के को दिया हुआ है ये फ्लैट किसका है? वो भी मेरा ही है सर रघुपती नाम के एक आदमी को मैंने रेंट पे दिया हुआ है वो एक लड़की के साथ हमेशा अपनी बेंस गार में घुमते रहता है मतला उनकी फहांदी नहीं है? वो सकती है सर मतला मुझे ऐसा लगा इसलिए बोला चलिए फिर चेक करते है दोर बंद है जरा बेल बचा कुस्तो चक्कर है सम्तिंग इस गुइंग औरे सर जी इसमें बड़ी बात क्या है अरे घर लॉक करके कहीं बार गय हूँ तो पिर हमें पावर आफ करना पड़ेगा और ये काम मैं करूँगा अरे चलो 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 अरे रेड़ी के साथ फोन पे क्या बात करनी है पता है ना अगर कुछ एक्स्ट्रा किया ना अरे बात करना पता है अगुआ पती यह नाइडू का है रेडी जी नाइडू अपने 15 साल के भाजे को 15 लाग की स्पोर्ट्स बाइक खरीद कर देने के लिए गया है उसी वज़े से वह रिंग रोड की तरफ गया है वह इधर आया था पर पता है क्या हुआ पंदरे मिनट के बाद वह सब लोग हॉ रेडी जी अपने इस बटले को मुझ बंद करने के लिए बोलिया है काविया ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया अपसे मेरा और काविया का कोई संबद नहीं मैंने उसके बारे में क्या सूचा था उससे शादी करूंगा उसके साथ जिन्दगी गुजारूंगा लेकिन वो अरे वो दोरों एक दूसरे से प्यार करते थे मुझे पता हिनी चला देखो तुम दुखी मत होना नाईड्यू ने मुझे फोन के मेरा ओपनियन मांगा था नौइडू के बाद सानी भी मुझे फौन किया कि मैं का प्वया को सपोर्ट गरूने तो मुझे मुझे ताय मुझेज पता है रगुपती तो मैं तेरी भावनाव को अच्छे समझता हूं रगुपती अ लेकिन नाइडू के रिस्पेक्ट के कारण मैंने तुसे बात नहीं की क्योंकि मैं तेरे साथ का बीभी मार पेट या जगड़ा नहीं कर सकता ना इसलिए जैसे ही मैंने हां कहा काव्या ने स्टनी का हाथ पकड़के नाइडू के साथ चली गए उनका रिलेशन्शिप अब बहुत ही स्टॉंग है वो सब तो एक ही प्लेस में रह रहे होंगे अब तो नाइडू अपना हर काम काव्या से ही पूछ के करेगा ना नाइडू कहा है पुछे उससे हलो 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 रेड़ी जी मैं काव्या बोल रही हूं तभी मैं कहूं की नाइडू का फोन तेरे पास कैसे आ अचा तो बताओ मेरा बांजा कैसा है वो तो आई सीउ में है रेड़ी जी लगता नहीं है कि सुबह तक उन्हें होश आएगा रेट हैं फिर हमारे काम का क्या होगा हुआ हम सब का जो भी शेयर है वो आपको रगुपती देदेगा और उसकी चाबिया नाइडू जी के पास ही है बट नाइडू जी जब तक होश में नहीं आते तब तक कुछ नहीं हो सकता ना ओके तो फिर ठीक है अब इसके लावा क्या कर सकते हैं कुछ नहीं कर सकते हैं ना जब उसको होश आए तो कहना कि मुझसे वह बात करें पैंसों के बटवारे का माहमला है ना रखता हूँ यह क्या लॉक है क्या अपने बाप से पूछना आरे बेटा संपंगी यह लोग हम लोगों से नहीं खुले गारे इसलिए मेरी बात मान ज्यादा सोचने समझने की जरूरत नहीं है यह बैग को ले चल बाद में देख लेंगे समझा अभी लेकर चल बैड़ी बेना चाबे के ताला खोलने मुझे अच्छी तरह आता है एक बार ओपेन करो गया सारी सचाई सामने आ जाएगी रड़ी जी अपने इस पटले को समझा दीजिए विश्वास करना सीखना चाहिए जो तुझ से कभी नहीं हो गा स्कैम का पैसा बहुत सालों तक मेरे पास ही था अगर मैं चाहता ना तो इसका पैसा आपको कभी नहीं मिलता एक फूटी कौड़ी भी नहीं मिलती ड्राइब मिलती good performance good performance what an implementation what an implementation is असल तुम्हें यहाँ नहीं फिल्मों में हिरोईन होना चाहिए था सच में अगर तुम फिल्मों में होती ना तो दीपि का पादू कौन नहीं होती यहाँ तो कि काज़ो लगरवाल भी नहीं होती सब की छुट्टी कर देती तुम रखुपती तुम अपने आपको बहुत होश्यार समझते हो ना तुमने रेड़ी पर जो आइडिया अपलाई किया है ना वो क्रांती का है और इसे लिए मैंने इतना अच्छा परफॉर्म किया खुश होने की जरूरत नहीं है पहले मेरा काम होने दो फिर तेरे सिक्स सेंस बॉइफ्रेंड की बॉड़ी में सिक्स पुलेट उतारूंगा और साथ में तू भी मरेगी लव बर्ड्स के लिए बेस्ट अफ लुक्त सब कुछ किलीन हो चुका है जितनी जल्दी हो अपने लोगों को लेकर के आ जाओ अउनली कटिंग और पैकिंग बागी है मस ठीक है बाई ठीक है बाई अरे संपंगी पैसा कहां गह रहे क्या डेड़ी बेखुब बना दिया उसने हम लोगों को मैंने कितनी बार बोला आपको आप सुनती नहीं अपनी वाली करते हैं खा गया न धोका अब आ रहा न मजा कॉन्फिदेंस कॉन्फिदेंस बोल रहे थे रगुपथी के सामने बैग ओपन करू बोला तो आपने वहीं पर मना कर दिया अब लग गया ना आपके जहलिए कितना बड़ा चीटिंग किया रे संपंगी वह हमारे साथ ऐसा करेगा मैंने कभी सोचा भी नहीं था अगर यह सब हम किसी को बताएंगे कि इस बैग में पैसा नहीं है तो कोई यकीन करेगा क्या कोई भी नहीं करेगा अरे उधरी मार देगा हम लोगों को और क्या अब क्य का करेंगे हम मुझसे पूछ रहे हैं चलिए खतम कर देते हूं को हम लोग चलिए दिखाते हैं उनको हम लोग कौन है चलिए जिए उनको हम तो झाल झाल दो कि अ गृक वह वह यही कहीं पे छुपा हुआ है पकड़ के माट डालो उसे चाओ में अेर आसे नहाँ कि अजाँ नहां कि अज़ कि अज़ कि अज़ी हॉप लंख हॉप खिए से हुआ है पेर वो इंहें height कैने साद produ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दॉड़ हुआ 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 और कि अग्या पर भूंच अप्रून इंप कि अग्या जिसके साथ इंप faid कर रहा है अरे उसका बाप होगा देख क्या रहें चलिए मारिया उसको मैं सब लफड़े में नहीं पढ़ने वाला मैं आपका बेटा होना पिता जी आप उसे मारेंगे कि मैं जाऊ तुने सही कहा समपंगी तुई मेरा बेटा है मुझे पता चल गिया चलिए अब इसे वाही दाते है अरे गोलू बाबू, सब्जेक्ट में सब चीटर ही है, सब लोग चोर है ना? सब लोग नहीं, एक हीरो है ना? कहां? यहां, हेलो गाइस! क्या हीरो, कलर कर रहे हो? कलर लगाने वाले को कलर के बार में नहीं बोलो, बस इतना बताओ किदा डालो? क्या डालोगे, वो मेरे फ्लैट में ही नहीं, मेरे को भी कलर कर दिया है, और क्या है बाकी कलर करने के लिए? कलर कर दिया, ऐसा कैसे हो गया, तुम्हारे फ्रेंड अर्जुन रडडी ने मुझे यहां पर भेजा, गूगल पर एड्रेस सर्च करते करते मैं आने में लेट हो गया, अरे लेट नहीं, बहुत लेट हो गया, उतना लेट गया है, तुम मेरे और मेरे काम के लावा कुछ औ हो तो बोलो, बोलूगा, बोलूगा, तुम यहीं परुको, मैं अभी अर्जुन को फोन करके, यहां पर क्या हुआ सब पता लगाता हूं, कर लो, अरे, देखो, उसका नाम लिया, और उसका फोन आ गया, हलो, अरे, क्या चल रहा है यह सब, पहले जिसे भेजा वो कौन था और यह कौन है? पहले जो भी आया ना, हाँ, यह काम के लिए आया है, अब जो हो गया वो तो, उचे पता है सब कुछ, अब मैं क्या करूँ? अब मैं क्या करूँ? गबराने की कोई बात नहीं है, कुछ नहीं होगा, तुम बिलकुछ सेफ हो, बस आया ना, तुम को पता चल लो मोर्च टाल। है तो होगा, बिलो को सबटने के लिए, अको यह को पतले सिसलो, अ बॉल कि औाल प्रेश औरी ये धन्यू यहां जो भी कुछ हुआ उसके बारे में, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे कुछ मत पूछो, मैंने रिजाइन कर दिया है, प्रेसिडेंट के पोश्ट के लिए अब कोई भी आवेदन कर सकता है, भविश्व में मैं कभी अमेरिका का प्रेसिडेंट या इंडिया के प्रेसिडेंट के लिए चुनाव लड़ सकता हूँ, लेकिन किसी भी अपार्टमेंट का प्रिजिडेंट कभी नहीं बनूंगा थैंक यू, बाई